हेलो एवरिवन वेलकम टू कलाकारी इंडिया आज हम आपको अपनी मूर्तियों का मॉल्डिंग प्रोसेस दिखाने वाले हैं यह प्रोसेस बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है जो नए वीवर्स है वो चैनल को सब्क्राइब करें और आपको वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक शेर और केमेंट करना ना भूले सबसे पहले हम मूर्तियों का बेस लिक्विड जिसे हम मार्बल डस्ट कहते हैं उसे रेडि कर रहे हैं इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मॉल्ड में इसे डाल देंगे यहां जरूरी है कि हमारे लिक्विड की मात्रा मेजर होती है और हम इस लिक्विड को पूरी तरह से मोल्ड में बठाते जाएंगे और हरे कोने तक लिक्विड की जो लेर है बना देंगे दीरे दीरे यह जो लिक्विड है मोल्ड में ही सेट होता जाएगा तब तक हम इसे गुमाते रहेंगे और अब यह रेडी है जहां पर जहां तक है आपको वीडियो में दिख रहा है यह जो है सेट हो चुका है तो अब आप देख सकते हैं कि सेट होने के बाद से पूरा मोल्ड अंदर से कैसा दिख रहा है हर जगा से लिक्विड सेट हो चुका है जैसा कि आपको वीडियो में शो हो रहा है अब हम चलते हैं वीडियो के next process पर जिसमें हम mold को base से strong करते हैं तो friends हमने जो base liquid use किया था starting में mold को बनाने के लिए उसी को हमने गाड़ा paste बनाया है जो base को solid बना देता है इसे हम चारो side से एक inch की white layer जो है में इसमें लगाएंगे चारो तरफ ताकि इसकी base strong हो जाए और piece ना तूटे So friends, it's important to tell you कि यहां हम double layer में molding करते हैं जो कि हमें दूसरे manufacturer से अलग बनाता है जो लगने के बाद आपको कुछ इस तरह दिख रहा है तो यहां तक के process में हमारा mold काफी solid हो चुगा है हमारा mold जो है liquids के साथ एकदम strong बन चुगा है पाकी जो manufacturers हैं वो सिर्फ सिंगल layer का माल बनाते हैं जो कि piece को काफी weak बना देता है जिससे उसके तूटने का खतरा रहता है especially in shipping अगर shipping में अगर damage नहीं होगा तो customer तक easily product पहुँच जाता है अब हम इसके mold को बाहर से थोड़ा oil लगा देंगे ताकि अंदर से mold piece को छोड़ दे और piece तूटे नहीं अब mold को हम carefully piece से अलग करके उतार देंगे आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा और अब यह final product है जो कुछ ऐसा दिखता है जो यह आपको piece में hollow दिख रहा है यानि की gap इसको हम marble के तुकडों से फिल करेंगे और base को same liquid से बंद कर देंगे तो friends यह था हमारा molding का process hope you like the video and please don't forget to subscribe the channel and like the video करता किस्ट मेल देंगे झाल किस्ट करेव से रहा है यह जज यह देंगे